Bollywood News Network में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Kalki 2898 की advance booking Nag Ashwin की साइंस फिक्शन फिल्म Kalki 2898 को लेकर काफी चर्चा है, जो गुरुवार को रिलीज होगी। फिल्म की advance booking उत्तरी अमेरिका में खोल दी गई है और वितरकों के अनुसार इसने 77 के से अधिक टिकट बेचे और पहले ही 2.6 मिलियन डॉलर की बिक्री की है। प्रत्यंगिरा सिनेमा, जो सभी भाषाओं में उत्तरी अमेरिका में फिल्म का वितरण कर रही है, ने एक्स पूर्व में ट्विटर पर लिखा, उत्तरी अमेरिका में सतहत्तर, सात सौ सतहत्तर प्लस टिकट बेचे गए। Prabhas बॉक्स ऑफिस पर तूफान ला रहे हैं और दर्शक तीन और दिनों में विद्रोही स्टार को एक्शन में देखने के लिए उमड़ रहे हैं। फिल्म से Prabhas का एक और पोस्टर साझा करते हुए उन्होंने कहा, टॉप गियर में रैम्पेज। Kalki 2898 की कुल उत्तरी अमेरिका प्री बिक्री 2.6 मिलियन प्लस को पार कर गई। जब राणा दग्गुबाती ने KamalHaasan से पूछा कि क्या उन्हें लगता है कि साधारण दिखने वाले नाग इस तरह की फिल्म बनाने में सक्षम हैं, तो उन्होंने जवाब दिया, मैं इस तरह के साधारण दिखने वाले लोगों का आदी हूं जो असाधारण चीजें करते हैं। मैंने देखा है कि लोग क्या करने में सक्षम हैं। मेरे गुरु बालचंदर एक सरकारी अधिकारी की तरह दिखते थे। कमल ने आगे कहा, मैं हमेशा एक बुरे आदमी की भूमिका निभाना चाहता था, लेकिन मैं फिल्म में लगभग एक ऋषि की तरह हूं, एक बुरे विचार के साथ। मैं फिल्म में गर्भवती नहीं होना चाहता था। Deepika Padukone की ओर इशारा करते हुए हमने विभिन्न लुक आजमाए और आखिरकार हम उनके लिए एक स्वीकार्य लुक पर पहुंचे। फिल्म में कमल ने प्रतिपक्षी सुप्रीम यास्किन की भूमिका निभाई है। नाग की Kalki 2898 में Prabhas, दीपिका, AmitabhBachchan, कमल और दिशा पटानी मुख्य भूमिकाओं में हैं। फिल्म एक डायस्टोपियन भविष्य पर आधारित है और बुनियादी संसाधनों के लिए संघर्ष कर रहे काशी के लोगों की कहानी बताती है और Kalki अवतार की प्रतीक्षा कर रही है। यह फिल्म 27 जून को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। अपनी पसंदीदा एक्ट्रेस और शो के बारे में अधिक अपडेट के लिए Bollywood News Network को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।